दोस्तों, हमारे जो नए अधिवक्ता साथी हैं वह जब प्रैक्टिस करने के लिए कचहरी में जाते हैं तो इंटर्नशिप करते हैं, किसी के पास में रहते हैं, तो उनमें से लगभग 99 लोगों की समस्या यही रहती है कि वहां से जो पैसा मिल रहा है उससे खर्चा ही नहीं चल पा रहा है, इतना कम पैसा वहां कचहरी से मिलता है। तो अगर उसके विकल्प की बात की जाए तो यह है कि तू आप स्वयं भी छोटे मोटे केसेस करें। और छोटे मोटे केसेस की अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा डिमांड में यह है कि अगर सामान्य केसेज हैं छोटे मोटे तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह के अगर क्रिमिनल मामले आप देख रहे हैं तो छोटे छोटे केसेज हैं, इनकी बेल आती है। अगर किसी भी व्यक्ति के बीच गाली गलौज भी हो गई तो उसके खिलाफ मुकदमे लिख जाते हैं तीन सौ तेईस में, अगर जान से मारने की धमकी दी पाँच सौ छह में लिख जाते हैं। ऐसे मुकदमे बहुत ज़्यादा लिखे जाते हैं और इनकी बेल भी क्या होती है, बेलेबल ऑफेंस होते हैं, बहुत आसान होती है। लेकिन समस्या सामने आ जाती है कि बेल को तैयार कैसे करना है, बेल को कोर्ट में फाइल कैसे करना है, वहां बहस कैसे करनी है, ये कैसे पता चलेगा। इसी में कॉन्फिडेंस डिग जाता है जो हमारे नए अधिवक्ता साथी हैं और वह छोटे-छोटे काम पकड़ नहीं पाते। इसीलिए सबसे ज्यादा हाई डिमांड थी इस वीडियो की कि सर ये बताया जाए कि बेल कैसे तैयार किया जाता है, खासकर छोटी अदालतों में, निचली अदालतों में बेल कैसे तैयार किया जाता है। और दोस्तों यह भी हो सकता है कि यूट्यूब के इतिहास में यह पहली बार मैं बताने जा रहा हूं, बिल्कुल डिटेल में, बिल्कुल सरल भाषा में, कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मजिस्ट्रेट के यहां बेल कैसे फाइल की जाती है। चूंकि ये जो छोटे मोटे केसेस होते हैं ये मजिस्ट्रेट के यहां फाइल होते हैं और हिंदी में फाइल होते हैं, और जो अदर स्टेट के हैं उनके अदर रीजनल लैंग्वेज में फाइल होते हैं। इसे तैयार कैसे करना है, फाइल कैसे करना है, बहस कैसे करनी है, आज पूरा डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आइए बिना देर किए हुए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जिला स्तर पर क्रिमिनल मामले दो प्रकार के होते हैं, एक सेशन ट्रायल के होते हैं, एक मजिस्ट्रेट ट्रायल के होते हैं। छोटे मोटे मुकदमे जो होते हैं वो मजिस्ट्रेट ट्रायल के होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम मजिस्ट्रेट ट्रायल के जो केसेज हैं, छोटे मोटे केसेज हैं जो कि बेलेबल ऑफेंस है या नॉन बेलेबल भी हैं लेकिन मजिस्ट्रेट ट्रायबल हैं, उनकी बेल कैसे तैयार करनी है ये जानेंगे। तो आइए आपको ले चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और डिटेल्स में बताते हैं कि बेल कैसे तैयार की जाती है। तो दोस्तों अगर जो छोटे मोटे केस हैं उनकी बेल आपको तैयार करनी है तो मजिस्ट्रेट के ट्राइबल केस होते हैं, उन्हीं की मैं बता रहा हूं। तो सबसे ऊपर आपको लिखना है जो मजिस्ट्रेट जो भी होंगे, जिस थाना का, आप ये गौर करिएगा, जो भी थाना उनका लगता होगा उसके अलग मजिस्ट्रेट होंगे, उस मजिस्ट्रेट के नाम को आपको पता करना है। इसके बाद में ऊपर लिखना है न्यायालय श्रीमान, जैसे मैंने लिख दिया अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वितीय महोदय गोंडा, ऐसे आपके जो मजिस्ट्रेट होंगे उनको महोदय गोंडा। इसके बाद में आपको यहाँ थोड़ा स्पेस देना है, इतना स्पेस आपको छोड़ के रखना है जितना इसमें जगह बना हुआ है। फिर इसके बाद में आपको आ जाना है मुकदमे पर। जब आप एफआईआर पकड़ेंगे, एफआईआर पर जिसका पहला नाम होगा उसी का सरकार बनाम मुकदमा होगा। जैसे रमेश के नाम मुकदमा लिखा गया है, पहला नाम रमेश का है तो सरकार बनाम रमेश आदि होगा। यहां आप लिखेंगे सरकार, यहां बनाम या प्रति लिखेंगे। इसके बाद में यहां बेल में अगर मान लिया जाए कि उसका नाम मुकेश है तो यहां लिख दिया जाएगा मुकेश, या खाली मुकेश है तो मुकेश, या मुकेश के साथ में और लोग हैं तो मुकेश आदि। इसके बाद में आपको यहां लिखना है मुकदमा अपराध संख्या। जब आप लोग एफआईआर पाएंगे, चार्जशीट आ चुकी होगी तो ऑफिस में जाकर चार्जशीट का मुआयना कर लीजिए। अगर चार्जशीट आ गई है तो यहां आपको लिखना है मुकदमा अपराध संख्या। जैसे मैं लिख देता हूं एक सौ चौवन आब्लिक दो हज़ार बाईस, आब्लिक दो हज़ार बाईस। फिर यहाँ अगर धारा आपको जो जिस भी धारा में होगा आपको लिखना है, जैसे मैं मान रहा हूँ तीन सौ तेईस पाँच सौ चार में है, तो ये लिखने के बाद यहाँ लिख दिया जाएगा आईपीसी, ये आईपीसी ये लिख दिया जाएगा। जिस थाने का मामला होगा वो थाना लिख दिया जाएगा, जिस जिले का मामला होगा वो जिला लिख दिया जाएगा। इसके बाद में पहला एप्लीकेशन जो तैयार करेंगे वो तैयार करेंगे प्रार्थना पत्र वास्ते आत्मसमर्पण। चूंकि जो छोटा मोटा मुकदमा है, सात साल से कम सजा वाले मुकदमे में गिरफ्तारी ही नहीं होती है, तो गिरफ्तार होके तो वो व्यक्ति आपके पास आता नहीं है, वो व्यक्ति बाहर से ही आया है आपके पास में, तो उसे आत्मसमर्पण करवाना पड़ेगा। तो आपको लिखना पड़ेगा प्रार्थना पत्र वास्ते आत्मसमर्पण। इसके बाद में इसमें सिंपल लिख देंगे, श्रीमान जी सबने निवेदन है कि प्रार्थी उक्त प्रकरण में अभियुक्त है, प्रार्थीगण अपनी जमानत हेतु श्रीमान जी के समक्ष आत्मसमर्पण कर रहे हैं, इसलिए न्याय हित में प्रार्थीगण को न्यायिक अभिरक्षा में लिया जाना आवश्यक है और अतः श्रीमान जी से सादर प्रार्थना है कि न्यायिक अभिरक्षा में लेने की कृपा करें। इधर हो जाएगा दिनांक, इधर हो जाएगा आपका प्रार्थी गण आब्लिक अभियुक्त या प्रार्थी आब्लिक अभियुक्त, अगर अधिक होंगे तो प्रार्थी गण हो जाएगा या आब्लिक अभियुक्त। ये आपका पहला बनेगा आत्मसमर्पण का एप्लीकेशन। इसके बाद में फिर जो मजिस्ट्रेट होंगे उनका नाम लिखा जाएगा। इसके बाद में सरकार बनाम वही सब रहेगा, मुकदमा अपराध संख्या जो आपने ऊपर लिखा था। इस बार हो जाएगा प्रार्थना पत्र वास्ते जमानत। इसके बाद में नीचे लिख देंगे श्रीमान जी प्रार्थी सादर निम्नलिखित निवेदन करता है, या प्रार्थी गण अगर है तो प्रार्थी गण सादर निम्नलिखित निवेदन करते हैं कि। अब यही बात आती है, पहले तो हर उसमें लिखते हैं कि प्रार्थी ने कोई अपराध कारित नहीं किया है, महज रंजिशन उसे फंसा दिया गया है। जो ये लिखा हुआ है कि कोई अपराध कारित नहीं किया है, महज रंजिशन फंस गए हैं। फिर लिखेंगे या विपक्षी की साठगांठ करके पुलिस द्वारा फर्जी तरीके से प्रार्थीगण को फंसाया गया है, ये सब सारी चीज़ें लिखेंगे। इसके बाद में यही एक आप ज़्यादातर एक लिख दें या दो भी लिख दें कि साठगांठ करके फंसाया गया, या धारा एक लिखने के बाद में धारा दो में आपको लिख, लिखना है। जब एफआईआर आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको ग्राउंड दिखेगा या क्लाइंट आपको ग्राउंड बताएगा कि हमारे ऊपर कैसे एफआईआर लिखा दी गई, हमारी उनकी क्या रंजिश थी या क्या मामला था, कैसे झगड़ा हुआ था क्या, तो उसमें जो भी ग्राउंड आपको दिख रहा हो कि इस ग्राउंड से बेल हमें मिलनी चाहिए, इस ग्राउंड से व्यक्ति निर्दोष है, वो धारा दो में आपको लिख देना है। एफआईआर पढ़ेंगे आपको ग्राउंड मिल जाएगा। चूंकि बेलेबल ऑफेंस होते हैं या छोटे मोटे मुकदमे होते हैं, बेल आपको मिलेगी, आप ग्राउंड बनाइए, सीखिए। इसके बाद में ये सब लिख दिया जाता है कि प्रार्थी स्वतंत्र साक्षी कोई नहीं है जिसने घटना कारित करते हुए देखा हो ये। फिर इसके बाद में आप लिख देंगे या कि प्रार्थीगण की बात जमानत न तो भागने का अंदेशा है और ना ही गवाहान मुकदमा पर कोई प्रभाव ही डालेंगे, यानी कि ना गवाहों से छेड़छाड़ करेंगे ना भागेंगे कहीं छोड़कर, आप जमानत दे दीजिए। इसके बाद में एक अंत में ये मैं भी लिख देता हूँ, मैं ही लिख देता हूँ ये सारी चीज़ें कि या कि प्रार्थीगण की जमानत हेतु कोई स्थानीय संभ्रांत लोग उपस्थित हैं, तैयार हैं, इसलिए इन्हें न्याय हित में या न्याय विचार में, न्याय विचार ज़्यादा उचित रहता है, इसलिए न्याय विचार में प्रार्थीगण को उचित बंध पत्र व मुचलके पर ता मुकदमा रिहा किया जाना आवश्यक है। इसके बाद में नीचे लिख देंगे रिलीफ। अतः श्रीमान जी से सादर प्रार्थना है कि प्रार्थीगण को प्रार्थना पत्र स्वीकार करके उचित बंध पत्र या मुचलके पर ता मुकदमा रिहा करने की कृपा करें कि जब तक एंड ऑफ the trial के लिए इन्हें रिहा कर दिया जाए। फिर यहाँ लिख देंगे प्रार्थीगण आब्लिक अभियुक्त, अब यहाँ लिख देंगे द्वारा अधिवक्ता। ये इतना मामला होता है। अब इसके बाद में बारी आती है शपथ पत्र की। तो शपथ पत्र को लेकर जो है कई मजिस्ट्रेट के यहाँ शपथ पत्र आप नहीं देते हैं, फिर भी आपकी बेल आत्मसमर्पण और बेल दोनों लगा देंगे, हो जाता है। लेकिन कई बार लोग कह देते हैं कि वो अपना रूल बनाए रहते हैं कि नहीं लाओ शपथ पत्र भी मुझे दो, तो शपथ पत्र अगर मांगा जा रहा है तभी दीजिएगा, नहीं तो शपथ पत्र कोई आवश्यक नहीं है। आप इसमें भी वही बना देंगे, सरकार बनाम वो जो आप डालते हैं वो सब डाल लेंगे। इसके बाद में आपको शपथ पत्र में लिखना है जो भी शपथी है, मैं शपथी आयु और निवासी का हूँ, शपथ पूर्वक निम्नलिखित बयान करता हूँ, या कि मैंने जमानत प्रार्थना पत्र श्रीमान जी के समक्ष प्रस्तुत किया है, उसमें कोई तथ्य छुपाया नहीं, यही सब जो चीज़ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ यही सारी चीज़ें लिख दी जाती हैं। इसके बाद यहाँ सत्यापन लिखा जाता है, मैं शपथी प्रमाणित करता हूँ कि उपरोक्त शपथ पत्र की धारा जितनी भी धाराएं हैं एक लगाए तीन मेरे निजी ज्ञान में सत्य व सही है। यहाँ शपथी हो जाते हैं। अब यहाँ अगर आप शपथी शपथ पत्र साथ में दे रहे हैं तो आपको यहाँ ओथ कमिश्नर जो होते हैं, ओसी होते हैं, उनसे ओसी कराना पड़ेगा, आपको स्वयं आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। अब बात करते हैं अगर ये सारी चीज़ें आप बनाकर और निकाल लिए फिर कैसे फाइलिंग होगी, तो जो आत्मसमर्पण का आपका प्रार्थना पत्र है इसके ऊपर टिकट लगेगा, यहाँ पर जो, जो हमने जगह छुड़वाया था, इसके बाद में यहाँ बगल में उस व्यक्ति की फोटो लगाई जाएगी, जो यहाँ मैं बनाकर आपको दिखा दूँ, यहाँ पर ये ऐसे यहाँ उस व्यक्ति की फोटो लगाई जाएगी जिसको आत्मसमर्पण करना है। अगर दो तीन चार हैं तो सबके नीचे लगेगी, यहाँ बगल आप लगा लीजिएगा।
इसके बाद में यहाँ आप द्वारा अधिवक्ता आप साइन कर लें, उनकी सारी साइन करा दें। यहाँ आपको पूरा पता भी लिखना पड़ेगा अभियुक्त का। इसके बाद में बेल में कोई फोटो वगैरह नहीं लेगी, प्रार्थी अभियुक्त गण का लिख दीजिए, द्वारा अधिवक्ता आप साइन कर दीजिए और प्रार्थना पत्र पलट कर फाइल्ड बाई करके भी आप साइन कर देंगे, आपका काम चल जाएगा। अगर आप शपथ पत्र दिए हैं तो यहाँ भी टिकट लगेगा और इसके बाद में यहाँ ओथ कमिश्नर का साइन होगा। इसके बाद में नीचे एक वकालतनामा और सारे अभियुक्तों की आईडी, ये सारी चीज़ें संलग्न करके आप जाकर फाइल कर देंगे जहां भी फाइलिंग रूम होगा। फाइल करने के बाद में जब आपके केस की सुनवाई वहां होगी, जितने बजे पेश होता होगा वहां पर आप जाएंगे अपनी फाइल लेकर और वहां कहेंगे कि हुजूर ये इन इन धाराओं में है और जो ग्राउंड आपने बनाया था कि इस ग्राउंड से ये लगता है कि मामला फर्जी है, उस ग्राउंड को बता देंगे और बेल के लिए प्रेयर कर लेंगे। ये जो आपके अभियुक्त हैं इनको कस्टडी में ले लिया जाएगा, जुडिशियल कस्टडी में, और जब बेल आर्डर छप के आएगा तब उसके बाद में आपको बांड पेश करना होगा इनकी तरफ से। उस बांड के लिए भी एक स्पेशल वीडियो मैं बना दूंगा। ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा कि बांड कैसे भरेंगे, कैसे पेश करवाएंगे, ये वीडियो भी मैं बना दूंगा। लेकिन मोटा मोटा समझ लीजिए बांड का लगभग सारे लोग जानते भी हैं। अगर जमानत हो गई उसके बाद में दो जो गवाह मांगे जाएंगे, जो जमानतदार मांगे जाएंगे, उनका वो बांड भरकर आप दे देंगे, इनको रिलीज कर दिया जाएगा और बेल आपकी हो जाएगी। आज का उद्देश्य ये था कि मजिस्ट्रेट की बेल कैसे तैयार की जाती है ये बताया जाए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सरल भाषा में, स्पष्ट भाषा में आप लोगों को पता चल गया होगा कि मजिस्ट्रेट की बेल कैसे तैयार करनी है, कैसे फाइल करनी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।